Hey guys, I welcome you all to GS and Law. हाल ही में इंडिया ने EOS 01 नाम की सैटेलाइट लॉन्च की है। अब जनरली आपने एब्रीविएशंस देखे होंगे PSLV, GSLV etcetera. तो यहाँ पर EOS नाम का एब्रीविएशन क्यों इस्तेमाल किया गया है और ये सैटेलाइट क्यों खास है, इसके बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले तो ये जानिए कि EOS का फुल फॉर्म है Earth Observation Satellite. इसको एक PSLV rocket के साथ लॉन्च किया गया है along with nine satellites from foreign countries. अब देखिए ये मिशन लगभग एक साल बाद आया है। इसके पहले दिसंबर 2019 में ISRO ने रिसैट टू बी आर वन को लॉन्च किया था, वो भी एक Earth Observation Satellite थी। ध्यान रखिएगा कि लगभग एक साल बाद भारत से इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है, क्योंकि इसी बीच में जनवरी 2020 में फ्रेंच गयाना से इंडिया ने जी सैट थर्टी का लॉन्च किया था, लेकिन उसके बाद कोविड नाइनटीन पैंडेमिक आ गया और ISRO के जो भी लॉन्च थे वो हॉल्ट हो गए, जबकि ISRO ने 2020-21 के फिस्कल ईयर में लगभग 20 Satellites को लॉन्च करने का प्रोग्राम बनाया था, इंक्लूडिंग आदित्य वन, जो कि भारत की पहली सोलर मिशन सैटेलाइट है। इसके अलावा अनमैन्ड गगनयान भी ISRO के प्लान में शामिल था। अब देखिए जब रिसैट की बात आपने ऊपर पढ़ी थी तो आपके मन में ये सवाल आया होगा कि रिसैट और EOS में क्या फर्क है। तो देखिए जो रिसैट का फुल फॉर्म है वो है रडार इमेज सैटेलाइट, और अभी तक दो रिसैट Satellites भारत के द्वारा लॉन्च की गई हैं। अब देखिए Earth Observation Satellites का काम ये होता है कि वो धरती की वेदर कंडीशंस को मॉनिटर करते हैं और हाई रेजोल्यूशन इमेजेस धरती पे वापस भेजते हैं। इनिशियली EOS 1 को राईसैट टू बी आर टू नाम दिया गया था, मतलब अभी तक वेदर को मॉनिटर करने के लिए भारत ने तीन Satellites लॉन्च कर दी हैं। हाउएवर राईसैट काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड था और इसी वजह से EOS abbreviation को अपनाया है for naming its Earth observation satellites. Generally satellites की नेमिंग उनके पर्पस के साथ जुड़ी होती है। फॉर एग्जाम्पल कार्टोसैट, जिसका काम था जमीन की टोपोग्राफी और मैपिंग का डेटा कलेक्ट करके भेजना। इसके अलावा ओशन सैट Satellites धरती के पानी वाले एरियाज को ऑब्जर्व करने के लिए लॉन्च की गई है। इसके अलावा इनसैट, रिसोर्स सैट, जी सैट और इन्हीं की तरह काफी सारी सीरीज ISRO के द्वारा नेम की गई हैं according to their purpose and specific jobs. अब Earth Observation Satellites फॉरेस्ट की मैपिंग और मॉनिटरिंग करेंगी और साथ ही साथ वाटर, मिनरल्स और फिशेस से रिलेटेड जो भी रिसोर्सेज हैं उनकी भी मैपिंग की जाएगी in addition to weather and climate observation. इसके अलावा सॉइल का असेसमेंट और काउंटर मैपिंग भी ईओएस के द्वारा की जाएगी। आइए आप समझने की कोशिश करते हैं कि रडार इमेजिंग क्या है। अब इसमें रडार्स का यूज होता है for producing high resolution images. अब देखिए, जनरली जो हम लोग फोटोग्राफ्स एटसेट्रा खींचते हैं वो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स पे बेस्ड होती हैं और इसी वजह से आपने देखा होगा कि आप जब अपने कैमरे से फोटोग्राफ्स लेते हैं तो उसमें सनलाइट का इफेक्ट भी आता है। हाउएवर रडार इमेजिंग की बात करें तो ये टेक्नोलॉजी अनअफेक्टेड रहती है फ्रॉम द वेदर। मतलब अगर सनलाइट नहीं है या फिर फॉग है या क्लाउड्स हैं तब भी ये टेक्नोलॉजी काम करती है और यही इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। अब देखिए, eos 1 और रिसैट Satellites में एक्स बैंड रेडार्स लगे हैं जिनको अर्बन लैंडस्केप, फॉरेस्ट लैंड और एग्रीकल्चर की इमेजिंग करने के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। इसके अलावा ISRO इस सैटेलाइट का इस्तेमाल डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए भी करेगी, साथ ही साथ मिलिट्री के लिए भी रडार इमेजिंग काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, यहाँ पे ISRO ने पीएसएलवी का एक नया वर्जन इस्तेमाल किया है जिसको इसके पहले सिर्फ एक बार इस्तेमाल किया गया था फॉर लॉन्चिंग माइक्रोसैट आर। अब माइक्रोसैट आर की बात करें तो ये वही सैटेलाइट है जिसको एंटी सैटेलाइट टेस्ट के दौरान डिस्ट्रॉय किया गया था। उसी पीएसएलवी को यहाँ पर भी इस्तेमाल किया गया है। इस पीएसएलवी की खास बात यह है कि बाकी रॉकेट्स की तरह ये वेस्ट नहीं होता, बल्कि ये अपनी खुद की ऑर्बिट बना सकता है and it can perform experiments on its own after separating the satellite. कुल मिला के ये एक दूसरी सैटेलाइट की तरह काम करता है। हाउएवर इसकी लाइफ स्पैन काफी कम होती है, दैट इज सिक्स मंथ्स। मतलब सैटेलाइट को ऑर्बिट में छोड़ने के बाद ये रॉकेट खुद में वेरियस टेस्ट कैरी आउट कर सकता है for a period of six months. अब अभी तक पीएसएलवी का रिकॉर्ड काफी ज्यादा अच्छा रहा है और अभी तक पीएसएलवी से लॉन्च किए गए सिर्फ दो Satellites ही अनसक्सेसफुल रहे हैं। अब देखिए, नौ फॉरेन Satellites जो ईओएस के साथ जा रही हैं उनमें से चार यूनाइटेड स्टेट्स की हैं, चार लक्समबर्ग की हैं, जबकि एक सैटेलाइट लिथुआनिया की है। तो ये था हमारा एनालिसिस eos 1 satellite का। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा। और हाँ, please don't forget to like, share and subscribe. Thank you. जय हिंद।